Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and today I'll teach you class 9th English chapter The Bond of Love. देखो चैप्टर का नाम समझो आप, पहले टाइटल समझो, द बॉन्ड ऑफ लव। तो बेसिकली इसमें हम एक छोटा सा प्यारा सा रिलेशनशिप पढ़ने वाले हैं। एंड किसका रिलेशनशिप पढ़ेंगे हम? The bond of love, lovely relationship हम पढ़ेंगे किसका? जो हमारे ऑथर है उनकी वाइफ का और उनके पेट एनिमल का। अब कौन सा पेट एनिमल है ये? तो जो हमारे ऑथर है, देखो एक बार क्या होता है, वो कहीं गए होते हैं, मैसूर की शुगर केन फील्ड्स में गए होते हैं, वहाँ पे उनको जो है एक स्लॉथ बियर का बेबी मिल जाता है। अब कैसे मिलता है डिटेल में वो मैं आगे बताऊंगी चैप्टर में। तो हमारे ऑथर को स्लॉथ बियर का बेबी मिल जाता है, this is a sloth bear, ठीक है। तो उन्हें स्लॉथ बियर का बेबी मिल जाता है। स्लॉथ बियर वैसे एक वाइल्ड एनिमल होता है, बट हमारे ऑथर को स्लॉथ बियर का बेबी मिलता है और वो उसे ले जाके अपनी वाइफ को गिफ्ट कर देते हैं। एंड उनकी वाइफ जो है एज अ पेट रखती हैं उस स्लॉथ बियर को अपने पास। धीरे धीरे जो वो स्लॉथ बियर है और उनकी वाइफ में, ऑथर की वाइफ में बहुत ही एक प्यारा सा रिलेशनशिप बन जाता है। स्लॉथ बियर उन्हीं के घर में बड़ा होता है एंड उसकी मिस्चीवियस एक्टिविटीज़ के बारे में हम पढ़ेंगे कि कितने मज़े करता था स्लॉथ बियर उनके घर में, सब कुछ खा जाता था, कभी-कभी कुछ गलत चीज़ें खा जाता था, उससे उसकी तबीयत ख़राब हो जाती थी। सो ऑन जो था वो स्लॉथ बियर बहुत मज़े करते हैं उनके घर में। बट एक टाइम ऐसा आता है जब ये स्लॉथ बियर बहुत बड़ा हो जाता है, you know भालू पाला है किसी ने घर में, जब वो स्लॉथ बियर बहुत बड़ा हो जाता है तो ऑथर और उनकी फैमिली जो है उसको ज़ू भेज देती है। बट ज़ू में जैसे ही ये स्लॉथ बियर चला जाता है तो ऑथर की वाइफ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। एंड then finally जो ऑथर की वाइफ है वो बियर को, ये स्लॉथ बियर को ज़ू से वापस घर लेकर आती है। तो ये हम पूरा पढ़ेंगे, मैंने आपको ओवरव्यू दे दिया है दैट कैसे उन्हें जो है ये स्लॉथ बियर मिलता है, कैसे वो उसको पेट करते हैं, कैसे ज़ू भेजते हैं और ज़ू से वापस भी ले आते हैं। तो let us study this chapter in detail. Chapter के ऑथर का नाम है केनेथ एंडरसन, जिन्होंने एक स्लॉथ बियर को अपनी वाइफ को गिफ्ट करा था एज अ पेट। तो सबसे पहले देखते हैं कि हमारे जो ऑथर है उन्हें ये स्लॉथ बियर मिला कहाँ। तो वो बताते हैं हमारे को, two years ago we were passing the sugar cane fields in Mysore, near Mysore, ठीक है। तो जब उन्होंने ये चैप्टर लिखा उससे दो साल पहले की बात है, उनको एक बार वो जा रहे थे शुगर केन फील्ड्स में नियर मैसूर में। वहाँ पे क्या हो रहा था, कुछ लोग ना वाइल्ड पिग्स को गोलियां मार मार के भगा रहे थे। वाइल्ड पिग्स आ जाते हैं ना, अब शुगर केन फील्ड है तो फसलों को ख़राब करने के लिए वह वाइल्ड पिग्स आ गए थे, तो उसलिए जो थे लोग उसको शूट कर रहे थे, वाइल्ड पिग्स को।
पिग्स
को लोग शूट कर पा रहे थे, गोली लग रही थी और कुछ पिग्स भाग रहे थे। बट सडनली एकदम से क्या आता है दैट एक स्लॉथ बियर आ जाता है, ब्लैक कलर का स्लॉथ बियर, ठीक है, ये होता है स्लॉथ बियर।
तो एक एक
स्लॉथ बियर जो है वहां पे आ जाता है, तो पिग्स के बीच में एक स्लॉथ बियर आ जाता है। अब सडनली क्या होता है, ऑथर हमें कहते हैं मैं कभी भी अपने मन में ये नहीं सोच सकता कि मैं एक स्लॉथ बियर को गोली मारूं विदाउट एनी रीजन। उन्होंने कैसे लिखा है इसको देखो, I will not shoot a sloth bear wantonly. Wantonly मतलब विदाउट एनी रीजन मैं स्लॉथ बियर को कभी गोली नहीं मारता। बट मेरे दोस्त ने ऐसा नहीं सोचा, जो उनके साथ में उनका कंपेनियन था, वो क्या करता है, वो इस स्लॉथ बियर को जो था वो गोली मार देता है, ठीक है। अब जैसे ही वो इस स्लॉथ बियर को गोली मारते हैं तो पता है क्या होता है, जो ये ब्लैक कलर का स्लॉथ बियर था इसके पीछे से एक पीस ऑफ फर गिरता है, समझ गए।
एक बड़े वाले स्लॉथ बियर को तो गोली लग गई, वो गिर जाता है, ठीक है, उसको लिखा है प्रोस्टेट बॉडी, वो गिर जाता है, बट उसके पीछे से एक ब्लैक पीस ऑफ फर जो है वो भी गिरता है। तो वो क्या होता है, वो एक्चुअली में जो है बेबी स्लॉथ बियर होता है, और गोली किसको लगी होती है, मदर स्लॉथ बियर को। तो जैसे ही मदर स्लॉथ बियर को गोली लग जाती है, वो मर जाती हैं, तो उनके पीछे जो है वो होता है बेबी स्लॉथ बियर, वो नीचे गिर जाता है। और जैसे ही बेबी स्लॉथ बियर नीचे गिरता है तो भागने लग जाता है दूर दूर तक। तो हमारे ऑथर को समझ में आता है कि अच्छा ठीक है, जो गोली लगी है वो पेरेंट को लगी है, आप देख रहे हो या, the little creature ran around its prostrate parent making a pitiful noise. तो ऑब्वियसली वो बच्चा जो था, जो बेबी स्लॉथ बियर था, वो जोर जोर के चिल्लाने लगता है, पिटीफुल नॉइज निकालता है, क्योंकि उसका पेरेंट जो था वो मर गया जो था।
स्लॉथ बियर था, ठीक है।
मदर फादर मेंशन नहीं करा गया, जो पेरेंट स्लॉथ बियर था उसकी डेथ हो जाती है, जो बेबी स्लॉथ बियर था वो जो है इधर उधर जो शुगर केन फील्ड थी उसमें भागना शुरू कर देता है। अब जो ऑथर हैं बहुत अटेम्प्ट करते हैं, वो स्लॉथ बियर के पीछे पीछे भागते हैं, जो स्लॉथ बियर है उन्हें अपने नखूनों से मारता भी है और उनको स्नैप भी करता है, बट बहुत सारे एफर्ट्स के बाद जो हमारे ऑथर है वो उस स्लॉथ बियर को एक गनी बैग में डाल देते हैं। गनी बैग क्या होता है, एक बोरे, बोरे में डाल देते हैं उसको, और उसको पैक करके यानी कि उसको बोरे में बांध के अपने साथ अपने घर ले आते हैं, कहाँ पे, बैंगलोर में, और अपनी वाइफ को दे देते हैं एज अ पेट प्रेजेंट, ठीक है। और उनकी वाइफ इतनी ज़्यादा खुश हो जाती है उस बेबी स्लॉथ बियर को देख के, वो उसके गले में एक रिबन डाल देती है और उसका नाम रख देती है क्या, ब्रूनो, ठीक है। तो यहाँ लिखा है ना, तो अब से उन्होंने जो है वो जो बेबी स्लॉथ बियर था उनका पेट बन जाता है और उनकी वाइफ उसका नाम क्या रख देती है, ब्रूनो रख देती है। और तो अब हमें पढ़ना है गाइस कि ब्रूनो एट होम, यानी कि ब्रूनो जो है ये जब हमारे ऑथर का पेट बन जाता है तो वो क्या करते हैं। तो अब हमें पढ़ना है Bruno at home, that Bruno घर पे क्या करते हैं।
ओके, तो वो बता
तो हमारे को ऑथर बताते हैं दैट इनिशियली जो है ब्रूनो जो है बॉटल्स यानी कि फीडर से दूध पीना स्टार्ट करता है, एंड धीरे धीरे पीने के साथ साथ सब कुछ खाना और पीना और ज़्यादा क्वान्टिटी में स्टार्ट कर देता है। तो यहाँ पे ऑथर ने हमें डिस्क्राइब करा है कि ब्रूनो क्या क्या खाता है। ऑब्वियसली आप इमेजिन करो भालू की डाइट कैसी होगी, भालू क्या क्या खा सकता है। तो जो ये पेट था उन्होंने जब बनाया तो वो था उनके घर में क्या क्या खाता था, पॉरेज खाता था, चाहे वो पॉरेज किसी भी चीज़ से बनाओ, वेजिटेबल से, फ्रूट से, नट से, मीट से, करी हो जाए, चावल हो जाए, सब कुछ खा लेता था, regardless of condiments and chillies. मतलब वो कह रहे हैं कि वो मिर्चों वाले चावल भी खा लेता था, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। Bread, egg, chocolate, sweet, pudding, ice cream, सब कुछ खाता था हमारा ब्रूनो। एंड इवन उसको पीने का भी बहुत शौक था। यहाँ देख लो, ही drank milk, tea, coffee, lime juice, aerated water यानी कि सोडा पीता था, butter milk, beer, alcoholic liquid, सब इसे हजम था, सब खाता था हमारा ब्रूनो, ठीक है। तो it all went down with relish, यानी कि बहुत मज़े से ब्रूनो सब कुछ खाता था। एंड अब हमें ऑथर ने बताया ब्रूनो एंड फ्रेंड्स। तो ब्रूनो ने काफ़ी फ्रेंड्स भी बना लिए थे उनके घर में। उनके घर में दो एल्सेशियन डॉग्स थे, वो भी ब्रूनो के फ्रेंड्स बन गए थे, और उनके टेनेंट्स के जो चिल्ड्रन थे यानी कि उनके किराएदारों के जो बच्चे थे वो भी ब्रूनो के फ्रेंड्स बन गए थे। तो बेसिकली ब्रूनो ने अपनी जो यंगर डेज थे वो बहुत मज़े से उनके घर में बिताए, यानी कि वो किचन से उनके बेड पे इधर उधर जो है पूरे घर में घूमता रहता था। बट एक दिन क्या होता है, अनफॉर्चुनेटली ब्रूनो का एक्सीडेंट हो जाता है। अब कैसे होता है ब्रूनो का accident, let me tell you. तो क्या होता है, देखो ऑथर ने ना अपनी लाइब्रेरी में क्या कर रखा होता है, बहुत सारे उनके घर में चूहे आए होते हैं उनकी लाइब्रेरी में बेसिकली, तो बेरियम कार्बोनेट नाम का एक पॉइजन जो है अपनी लाइब्रेरी में रख देते हैं, because जो चूहे थे वो बहुत ज़्यादा हो गए थे और वो उनकी चीज़ों को ख़राब कर रहे थे।
वो बे वो ना एक
तो वो बेरियम कार्बोनेट नाम का जो एक आपको याद रखना है पॉइजन, वो अपनी लाइब्रेरी में रख देते हैं। एंड क्या होता है, जो ब्रूनो है, आपने सुना ना अभी कि उसे सब कुछ खाने का शौक था, तो ब्रूनो ना उस बेरियम कार्बोनेट वो जो पॉइजन था उसको खा लेता है। अब जैसे ही ब्रूनो जो है उस पॉइजन को खाता है तो उसकी पूरी बॉडी जो थी पैरालाइज हो जाती है। अब उसकी बॉडी पैरालाइज होती है और वो बिल्कुल भी मूव नहीं कर पाता है, बट फिर भी वो काफ़ी कोशिश करके लाइब्रेरी से बाहर आता है। अब जैसे ही वो लाइब्रेरी से बाहर आता है तो ऑथर की वाइफ जो है उसको देख लेती है एंड सडनली जो है फ़ोन करने लगती है, आ जाते हैं और वो गाड़ी में बिठा के जल्दी से वेट, वेट मतलब जो जानवरों के डॉक्टर होते हैं उसके पास ब्रूनो को लेके जाते हैं।
जो है और किसको?
अब भैया सबसे पहले तो जब तुम जानवरों के डॉक्टर पे एक भालू को लेके जाओगे तो वो भी बड़ा परेशान हो गया, क्या करें कि इन्होंने कहते एक तो इन्होंने अपने घर में भालू पाल रखा है, ऊपर से उसने पॉइजन खा लिया, तो एक बारी को जो है वेट जो था वो भी कंफ्यूज हो जाता है।
तो वो अपने घर पे
वेट पूछता है दैट, uh, इसने क्या खाया है और कौन सा वाला पॉइजन खाया, अच्छा बेरियम कार्बोनेट, अच्छा बेरियम कार्बोनेट इसने खाया है, सिम्टम्स क्या है, पैरालिसिस, तो इसका ट्रीटमेंट क्या होगा, wait a minute sir, injection. तो हमारे जो वेट है वो कहते हैं कि इसको जो है ब्रूनो को जो है इंजेक्शन देना पड़ेगा। तो वो सिरिंज लेकर आते हैं, मेडिसिन लेकर आते हैं, जो मेडिसिन लेकर आते हैं।
जो है सिरिंज
वहीं पे जो ब्रूनो था अभी ऑथर की कार में ही था, ब्रूनो जो था वॉमिटिंग कर रहा था, हैवी ब्रीदिंग कर रहा था और ब्रूनो की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। अब ब्रूनो को इंजेक्शन लगाते हैं तो इसको आप ध्यान से देखो, hold him everybody in goes the hypodermic, यानी कि सब लोग जो है ब्रूनो को पकड़ लेते हैं और ब्रूनो को सिरिंज लगती है।
जो है जो है
अब जैसे ही ब्रूनो को, ब्रूनो को सिरिंज लगती है तो वो स्क्वील, स्क्वील मतलब क्या होता है, एक तरीके का चिल्लाना जो जानवर करते हैं, तो ब्रूनो चिल्लाता है। Ten C C of the antidotes enter करती हैं उसकी बॉडी के अंदर एंड जो है then दस मिनट बाद जो है कंडीशन बिल्कुल भी चेंज नहीं होती, तो वो और टेन सी सी जो एंटीडोट थी उसको सिरिंज में भर के लगा देते हैं, ठीक है। टेन मिनट लेटर्स, यानी कि पहले नहीं होता, और दस मिनट बाद जो है उसकी ब्रीदिंग जो है थोड़ी कम होती है, ब्रूनो थोड़े बहुत अपने आर्म्स मूव और लेग जो है मूव करना स्टार्ट कर देता है, बट स्टिल वो खड़ा नहीं हो पा रहा था। तो समझो उसको एक तरीके का पैरालिसिस का अटैक आ गया था। तो पहली एंटीडोट से ज़्यादा कुछ नहीं फर्क पड़ा, दूसरी एंटीडोट के दस मिनट बाद जो है ब्रूनो थोड़ा सा मूव करना शुरू करता है, बट अभी भी खड़ा नहीं हो पा रहा था। And then finally thirty minutes later Bruno gets up and has a great feed, यानी कि ब्रूनो खड़ा हो जाता है। He look at us disdainfully as much as to say what's barium carbonate to a big black bear like me. तो मतलब ऑथर कह रहे हैं कि तीस मिनट बाद बिल्कुल ऐसे ब्रूनो अपनी फॉर्म में खड़ा हो जाता है और कहता है बेरियम कार्बोनेट मेरे जैसे बड़े बियर को कुछ नहीं कर सकता, चलो भैया घर चलो। तो ऐसे होता है और ब्रूनो जो है बिल्कुल ठीक हो जाता है। एंड ऑथर कह रहे हैं ब्रूनो is still eating, और अब ब्रूनो सब कुछ खा रहा है, ठीक है। तो ब्रूनो का एक्सीडेंट हुआ बट वो फाइनली बिल्कुल ठीक हो जाता है। अब यहाँ पे ऑथर ने एक और इंसिडेंट हमें एक्सप्लेन करा है, भाई आप घर में भालू पालोगे तो इंसिडेंट ऑब्वियसली होंगे ही। तो ऑथर बताते हैं कि एक बार उन्होंने क्या कर रखा था, उनकी कोई पुरानी गाड़ी थी जिसका नाम आप यहाँ देखो स्टूडबेकर, स्टूडबेकर एक टाइप की गाड़ी है। तो वो कहते थे उस पुरानी गाड़ी में से मैंने इंजन ऑयल जो था ऑलमोस्ट कितने लीटर था, one gallon of engine oil, litre नहीं, one gallon of engine oil जो था उन्होंने निकाल के रख रखा था अपनी किसी पुरानी गाड़ी में से जिसका नाम था स्टूडबेकर।
तो उन्होंने वो क्यों निकाला था? दीमक के लिए, टर्माइट्स के लिए निकाला था कि अगर कभी दीमक हुई तो वो तेल उस पर लगा देंगे। बट जो है ब्रूनो क्या करता है, वो वन गैलन ऑफ जो वो जो ऑयल था उसको पी जाता है जाके। मैंने आपको आपको बताया ना कि उसे एरेटेड ड्रिंक, लिकर, बियर पीने का बहुत शौक था, तो वो क्या करता है, वो वाला तेल जो है ब्रूनो पी जाता है। He promptly drank the lot but it had no ill effects whatever. तो उसने पी तो लिया था वो वाला ऑयल, बट उसका ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ा हम, हमारे ब्रूनो पे, ठीक है, लकीली। तो आगे मूव करते हैं अपने चैप्टर पे।
आगे बढ़ते हैं। अब जो
अब ब्रूनो जो है थोड़ा बड़ा होने लगता है। इनफैक्ट ऑथर ने बताया कि उसका साइज़ बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया होता है उस साइज़ से जिस साइज़ में उसे घर पे लाए थे। जो एल्सेशियंस थे उनके घर में उनसे काफ़ी लंबा हो जाता है ब्रूनो, बट फिर भी अभी भी ब्रूनो उतना ही स्वीट था, उतना ही मिस्चीवियस और उतना ही प्लेफुल था, यानी कि घर के छोटे बच्चे जैसा था ब्रूनो। एंड उनकी जो वाइफ थी वो ब्रूनो को बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। अब जो है उनकी वाइफ ने पहले क्या नाम रखा था हमारे भालू का? ब्रूनो रखा था, ठीक है। अब जब वो बड़ा होने लगता है थोड़ा तो वो जो है ब्रूनो का नाम रख देती हैं क्या? बाबा। तो अब हम ब्रूनो नहीं बोलेंगे, हम बोल देंगे बाबा, ठीक है। तो जो उनकी वाइफ है बाबा नाम रखती है। बाबा क्या है? एक हिंदुस्तानी वर्ड है सिग्निफिकाइंग, सिग्निफाइंग स्मॉल बॉय, ठीक है। तो अब वो बताते हैं कि उनकी जो वाइफ है वो बहुत ज़्यादा प्यार करती हैं बाबा को और वो उसे बहुत खेलती हैं। बाबा जो है वो भी बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं उनकी वाइफ को। जैसे हम अपने डॉग्स को ट्रेन करते हैं ना, sit, stand and all that, वैसे ही उनकी वाइफ जो है बाबा को ट्रेन करती है और बाबा उनकी कमांड्स को सुनता भी है। जैसे हमें यहाँ बता रखा है, जैसे कि जब वो बोलती हैं बाबा रेसल, बाबा बॉक्स, तो वो विग्रसली जो है रेसलिंग करने की एक्टिंग करने लगता है। नेक्स्ट जब वो कहती हैं बाबा होल्ड गन, तो वो एक जो है स्टिक लेता है लकड़ी की और उसे ऐसे गन की तरह पकड़ लेता है। नेक्स्ट जो है जब उनकी वाइफ बोलती है बाबा वेयर्स बेबी, तो वो एक लकड़ी की जो डंडी है वो उठा के लाता है। आप यहाँ देखो, immediately produced and cradled affectionately a stump of wood which he had carefully concealed in his straw bed. तो वो एक जो है लकड़ी का टुकड़ा उठा के लाता है, एक लंबी सी स्टिक अपने बेड में से, और उसको ऐसे बेबी की तरह प्यार करना शुरू कर देता है। तो समझ गए, तो बाबा जो है बहुत प्लेफुल होते हैं उनकी वाइफ के साथ, रेसलिंग भी उन्हें करके दिखाता है, गन भी ऐसे डंडी को पकड़ के दिखाता है, एक डंडी को उसने अपना बेबी भी बना रखा है। तो बाबा बहुत ही ज़्यादा प्लेफुल होता है एंड उनकी वाइफ से बहुत ज़्यादा अटैच्ड होता है। इसी चीज़ को हमने मेंशन कर रखा है क्या, the bond of love. But देखो जैसे जैसे धीरे धीरे बाबा बड़ा हो रहा था, उसको मोस्ट ऑफ द टाइम वो चेन रखते थे, यानी कि चेन से बांध के रखते थे, because जो उनके टेनेंट्स थे उनके बच्चे अब उससे डरते थे, ठीक है। And even you can understand that Baba का साइज तो था वो धीरे धीरे बहुत इंक्रीज हो रहा था और वो अपने घर में उसे नहीं रख पा रहे थे। तो इसलिए जो हमारे ऑथर हैं और उनके बेटे थे वो उनकी वाइफ को एडवाइस करते हैं, इवन उनके सारे फ्रेंड्स एडवाइस करते हैं कि अब बाबा का साइज़ बहुत बड़ा हो गया है घर में रखने के लिए, तो उसको जो है हम ज़ू भेज देते हैं। तो उनकी वाइफ वैसे तो नहीं मानती थी ज़ू में भेजने को, बट एक दिन जो है वो मान जाती हैं बाबा को ज़ू में भेजने को। एंड हमारे ऑथर बताते हैं, मैं उसी टाइम जो क्यूरेटर था ज़ू का, क्यूरेटर मतलब जो ज़ू के इन सब चीज़ों को हैंडल करते हैं, ज़ू के इंचार्ज को, लेटर लिखता हूँ, आपको कोई टेम बियर चाहिए या नहीं, एंड वो रिप्लाई करते हैं यस, रिप्लाई करते हैं येस।
Did he want curator? अब क्या
एंड थोड़े दिनों में ही जो ज़ू होती है, कहाँ की, मैसूर की ज़ू जो है, एक केज उनके घर में भेज देती है इन अ लॉरी। एंड क्या होता है, 87 माइल्स के डिस्टेंस से, यानी कि उनके घर से 87 माइल्स के डिस्टेंस पे मैसूर ज़ू होती है, वहाँ पे बाबा को पैक करके भेज दिया जाता है। यानी कि अब बाबा जो है ज़ू के केज में रहने वाला था एंड उनकी वाइफ घर में अपने पेट के बिना रहती। तो आगे मूव ऑन करते हैं।
यस, तो अब दैट क्या
बाबा तो ज़ू चला गया, तो ऑब्वियसली आप समझ सकते हो कि उनकी वाइफ जो है घर पे बहुत परेशान होती थी। वो बताते हैं कि हम सब बहुत ज़्यादा मिस करते थे बाबा को, बट मेरी जो वाइफ थी वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गई थी बाबा के जाने के बाद। फर्स्ट फ्यू डेज तक तो उनकी वाइफ ने कुछ खाना ही नहीं खाया था एंड उसके बाद वो नंबर ऑफ लेटर्स लिखती रहती थी क्यूरेटर को, यानी कि ज़ू के इंचार्ज को लेटर्स लिखती रहती थी, how was Baba, and बार बार वहाँ से रिप्लाई आता था कि well but fretting he refuses food to, यानी कि बाबा ठीक है बट वो जो है ज़्यादा खाना नहीं खा रहा है। ठीक है, तो आप यहाँ समझ सकते हो that being animal also, वैसे कहते हैं कि एनिमल्स में ना, इवन वाइल्ड एनिमल्स में ये अफेक्शन, प्यार वाले इमोशंस नहीं होते हैं। लोगों को ऐसा लगता है कि वो ऐसा बॉन्ड ऑफ लव जो है एक्सपीरियंस नहीं कर सकते हैं, बट देखो आप वहाँ जब ज़ू में बाबा गया तो वहाँ वो खाना नहीं खा रहा था। आफ्टर that क्या होता है, जब भी कोई उनका फ्रेंड मैसूर जा रहा होता था तो उनकी वाइफ उनको बोलती हैं कि प्लीज़ आप ज़ू में जाके एक बार बाबा को चेक करके आना, बाबा कैसा है। तो वो अपने हर एक फ्रेंड को वहाँ भेजती रहते थे मैसूर में चेक करने के लिए, और सब रिपोर्ट करते थे कि बाबा जो है अब बहुत थिन लगता है, यानी कि बहुत पतला लगता है और बहुत ज़्यादा सैड लगता है। ओके गाइस, तो एक दिन क्या होता है, वो हमें ऑथर बताते हैं कि तीन महीने तक तो मैंने अपनी वाइफ को रेजिस्ट करा कि वो बाबा से मिलने ज़ू ना जाए, बट तीन महीने बाद उनकी वाइफ क्या कहती हैं कि अगर तुम मुझे ज़ू लेकर नहीं जाओगे तो मैं बस से या ट्रेन से जैसे मर्जी वहाँ चली जाऊँगी। तो ऑथर कहते हैं फाइनली मेरे को अपनी वाइफ को जो है ज़ू लेके जाना पड़ा, तो वो अपनी वाइफ को लेके ज़ू जाते हैं, मैसूर ज़ू, जहाँ पे कौन था, हमारा बाबा था। अब जो है काफ़ी, आप समझ लो तीन महीने बाद जो है ऑथर्स वाइफ मेट बाबा। ठीक है, अब जैसे ही जब वो लोग वहाँ जा रहे होते हैं ना ज़ू के लिए बाबा से मिलने के लिए, तो उनके जितने भी फ्रेंड्स थे वो उन्हें बोलते हैं कि जो बाबा है अब वो उन्हें रिकॉग्नाइज नहीं करेगा, किसको, ऑथर की वाइफ को, वो भूल चुका होगा, because Baba is animal, animals में ये सब इमोशन नहीं होते, वो तो भूल गया होगा। बट ऐसा नहीं होता है, जैसे ही ऑथर उनकी वाइफ एंटर करते हैं ज़ू में एंड वो अभी काफ़ी दूर होती है, देखो यहाँ लिखा है some yards before away from his cage, यानी कि अभी तो ऑथर की जो वाइफ थी बाबा के केज से काफ़ी दूर थी, काफ़ी यार्ड्स दूर थी, बट स्टिल जैसे ही बाबा उनको देखता है रिकॉग्नाइज कर जाता है और हाउल यानी कि चिल्लाना शुरू कर देता है विद हैप्पीनेस।
some याद होती है
एंड जो है उनकी वाइफ भागती है बाबा की तरफ और केज में से उसको पैट करती हैं और बाबा बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। तो आप देख रहे हो कि लोगों ने बोला, उनके फ्रेंड्स ने बोला कि बाबा रिकॉग्नाइज नहीं करेगा, बट बाबा ने तो इतनी दूर से पहचान लिया ऑथर की वाइफ को आते हुए। ठीक है, आगे देखते हैं हम क्या होता है। तो फॉर नेक्स्ट थ्री आवर्स वो बताते हैं, तीन घंटे तक जो है मेरी वाइफ वहाँ केज के बाहर बैठी रही, आपको पिक्चर दिखा रखी है समझाने के लिए, और उसको lemonade, tea, cake, ice cream and पता नहीं क्या क्या खिलाने लगती हैं एंड then होने का टाइम आ जाता है।
ज़ू के बंद
एंड now what happens, जो ऑथर की वाइफ है she starts crying, even बाबा भी रोना स्टार्ट कर देता है एक तरीके से। एंड वहाँ पे जितने भी जू कीपर्स थे, क्यूरेटर्स थे, वो भी डिप्रेस हो जाते हैं सिचुएशन को देख के। एंड ऑथर कहते हैं मुझे पता था अगला क्या होने वाला है, नेक्स्ट मूव क्या होने वाला है। क्या होता है, ऑथर की वाइफ कहते हैं कि अब मुझे जो है बाबा को वापस लेके जाना है घर। तो वो जो क्यूरेटर है उनसे रिक्वेस्ट करती है, ओ please sir, she are the curator, may I have my Baba back, क्या आप मैं अपने बाबा को वापस ले जा सकती हूँ?
मैंने आपको
बताया था ना कि वो जू भेजेंगे और वापस लेकर आएंगे। तो क्यूरेटर कहते हैं कि मैम मैं आपको बाबा को वापस नहीं देख सकता हूँ क्योंकि जो बाबा है अब जू में रहता है एंड अब बाबा जो है गवर्नमेंट प्रॉपर्टी है, ठीक है, तो I can not give you away the government property, but अगर मेरे बॉस कह देंगे, यानी कि अगर हमारे सुपरिटेंडेंट कह देंगे जो बैंगलोर में रहते हैं, तो शायद मैं आपको बाबा वापस कर दूँ। तो ऐसा ही होता है, जो ऑथर हैं और उनकी वाइफ है वापस आ जाते हैं बैंगलोर और सुपरिटेंडेंट के घर पे जाते हैं।
तो ऐसा तो ऑथर
अब सुपरिटेंडेंट के घर पे जैसे ही वो विजिट करते हैं तो उनकी वाइफ बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करती है सुपरिटेंडेंट को कि बाबा उनके बिना खुश नहीं है एंड वो बाबा के बिना खुश नहीं है। एंड जो था सुपरिटेंडेंट एक बहुत ही काइंड हार्टेड मैन था, हमारे को ऑथर बताते हैं, वो भी एक अच्छा इंसान थे। तो वो क्या करते हैं, वो एक लेटर लिख देते हैं क्यूरेटर को कि जो है बाबा को रिटर्न कर दें ऑथर को। एंड इवन वो इतने काइंड हार्टेड होते हैं तो वो ये कह देते हैं lend us a cage for transporting the bear to Bangalore.
even सुपरिटेंडेंट
यानी इतने काइंड हार्टेड और इतने अच्छे इंसान थे कि वो लेटर में ये भी लिख देते हैं कि एक केज जो है वो लेंड कर दें बैंगलोर तक लाने के लिए बाबा को, यानी कि वहाँ जू में से बैंगलोर, मैसूर जू में से बैंगलोर तक लाना था ना बाबा को, तो वो कहते हैं कि एक केज लेंड कर दो इनको सो that easily बाबा को ट्रांसपोर्ट कराया जा सके। तो आगे मूव करते हैं अब हम। Back we went to Mysore again armed with the superintendent's letter. तो अब वो सुपरिटेंडेंट का लेटर लेके जो है वहाँ जाते हैं मैसूर जू में। अब जो है बाबा को एक स्मॉल केज में जो है hoisted on the top of the car जो है लेकर आ जाता है, यानी कि ये केज है, केज के ऊपर एक पिंजरा है, पिंजरे में हमारा बाबा है, ठीक है। एंड स्लोली स्लोली जो है बाबा जर्नी अकम्प्लिश कर लेता है फ्रॉम मैसूर टू बैंगलोर।
तो अब
हम पढ़ेंगे बाबा का आइलैंड कैसा बनता है। तो once home a squad of coolies were engaged for special work in our compound. तो उनके कंपाउंड में वो डिसाइड करते हैं एक आइलैंड बनवाएंगे बाबा के लिए। वो आइलैंड ट्वेंटी फीट लॉन्ग था एंड फिफ्टीन फीट वाइड था एंड वो surrounded by a dry pit और moat, six feet wide and seven feet deep. तो यानी कि वहाँ पे जो ड्राई पिट यानी कि मिट्टी रख दी गई थी सो that बाबा को एक नेचुरल एनवायरनमेंट की फील आए। एक वुडन बॉक्स रखा जहाँ पे बाबा सो सके एंड जो वो वुडन बॉक्स था जहाँ पे बाबा के लिए स्लीपिंग प्लेस बनाई गई थी वहाँ पे स्ट्रॉ प्लेस कर दिया था उन्होंने टू कीप हिम वार्म, यानी कि उसको गर्म करने के लिए वहाँ स्ट्रॉ रख दिए गए थे।
वुडन बॉक्स
And his baby, you remember वो एक, अ, स्टिक को अपने बेबी की तरह ट्रीट करता था, वो वाला बेबी भी, और उसकी जो गन थी ना, जिस एक स्टिक को वो गन की तरह ट्रीट करता था उसको भी, ठीक है। The piece of bamboo both of which had been sentimentally preserved since he had been sent away. तो यहाँ पे वो बता रहे हैं कि वो जो उसका बेबी था और उसकी गन थी उसको उनकी वाइफ ने बहुत सेंटिमेंटली प्रिजर्व करके रखा था एंड जो है जब बाबा का नया घर बन जाता है वहाँ पे उनकी वाइफ उसे प्लेस कर देती हैं।
आगे बढ़ते हैं।
In few days the coolie hoisted the cage on the island and Baba was released. तो कुछ दिनों में जो है आइलैंड रेडी हो जाता है और जो कुलीज थे यानी कि जिन्होंने बाबा के लिए आइलैंड बनाया था वो जो है बाबा का जो केज था उसको आइलैंड में प्लेस करते हैं और बाबा को रिलीज़ कर देते हैं। अब पिंजरे में से बाहर आ जाता है बाबा एंड वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है अपने केज में आके। वो जाके अपने बेबी को क्रैडल करता है एंड अब ऑथर बताते हैं कि उनकी जो वाइफ थी वो घंटों घंटों बिताती थी उस आइलैंड पे और बाबा जो था इतना बड़ा हो गया था बट वो तब भी अपने आप को छोटा बच्चा समझता था। वो जो है ऑथर की वाइफ के जो लैप है उस पर सर रख के लेटा रहता था एंड ऑथर की वाइफ भी बहुत ज़्यादा इंजॉय करती थी। He was fifteen months old and pretty heavy too, बहुत हैवी भी था, फिफ्टीन मंथ्स ओल्ड। एनिमल के लिए फिफ्टीन मंथ्स ओल्ड बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर आप फिफ्टीन मंथ्स का बेबी देखो you will say baby, but animals का फिफ्टीन मंथ्स बहुत बड़े हो जाते हैं वो। तो फिर भी जो उनका बॉन्ड ऑफ लव था वो बिल्कुल भी कम नहीं हुआ, इनफैक्ट इंक्रीज ही हुआ। उनकी वाइफ घंटों घंटों वहाँ आइलैंड में बैठी रहती थी, बाबा को प्यार करती रहती थी।
ओके, अब अब
ऑथर ने हमें लास्ट पैराग्राफ में ये दिखाया है that how much her wife loved Baba. वो हमें ये बताते हैं दैट वो जो आइलैंड था ना, जहाँ उन्होंने वो आइलैंड बनाया था अपने घर पे, उसको पहुँचने का तरीका भी आसान नहीं था। वो बताते हैं कि आइलैंड पे पहुँचने के लिए हमने एक रोप टाई कर रखी थी to a mango tree. Mango tree से एक रस्सी बांध रखी थी जिसपे एक तरीके से एक लूप बना हुआ था, समझ गए, एक ऐसा सा, लेट मी शो यू, एक ऐसा लूप बन रखा था एंड then इस पे कुछ खींच के एंड यहाँ से रस्सी खींच के जो है एक ब्रिज पार करके वो वाइफ आइलैंड तक जाती थी एंड रिटर्न जर्नी भी ऐसे ही होती थी।
उनकी आइलैंड पे
तो यहाँ पे ऑथर ने हमें ये एक्सप्लेन करा है that ऑथर की जो वाइफ थी वो इतना प्यार करती थी उस स्लॉथ बियर को, बाबा को, जिसका नाम उन्होंने पहले ब्रूनो रखा था, दैट वो उसके लिए जो है रोप पे चढ़ के जो है उसके आइलैंड तक जाती थी।
ये ऐसे
एंड लास्ट में वो एंड करते हैं ये कह के, but who can say now that a sloth bear has no sense of affection, no memory and no individual characteristics.
कहते हैं that
तो लास्ट में ऑथर हमें ये समझाते हैं कि आप कौन कह सकता है कि ये जो एक स्लॉथ बियर है इसके पास कोई अफेक्शन नहीं है, यानी कि इसमें प्यार नहीं है, या फिर इसमें कोई मेमोरी नहीं है, या फिर इसमें इंडिविजुअल कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है। देखो जो ब्रूनो था या बाबा था उसको वहाँ जू में जाके अच्छा नहीं लग रहा था, उसको जो है ऑथर की वाइफ की याद आ रही थी, उसे अपने घर की याद आ रही थी। दैट मीन्स उसमें मेमोरी है, अफेक्शनेट था वो ऑथर की वाइफ की तरफ। वो इतनी दूर से ही उन्हें देख के चिल्लाना शुरू कर देता है, खुश होना शुरू कर देता है। एंड उसमें इंडिविजुअल करेक्टरिस्टिक्स भी थे। आपने देखा वो किस तरीके से गन उठाता था, किस तरीके से जब वो वापस आया तो अपने बेबी को क्रैडल कर रहा था। तो you can see here that जैसे कहते हैं ना कि एनिमल्स में इमोशंस नहीं होते, एनिमल्स को आप अफेक्शनेट नहीं कर सकते हो, प्यार नहीं कर सकते उनको, नहीं, ये जो चैप्टर है हमें बता रहा है दैट येस एनिमल्स में भी इमोशंस होते हैं। ओके, तो with this guys we have completed this chapter, beautiful chapter the bond of love. And now I am ending this video. I will meet you in the next video जिसमें हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे।
अगर आपको class with this
ninth English के बाकी चैप्टर्स पढ़ने हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट गिवन है class ninth English full syllabus की and class nine S S T full syllabus की भी, so you can check out the description box.
question
चाहिए तो आप मेरी INSTAGRAM ID चेक कर सकते हो जहाँ पे आपको class ninth S S T and English का स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। तो if you use Instagram you can check out my ID, वहाँ पे मैंने class ninth English and S S T के नोट्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड करे हैं। अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। So with this bye bye, take care, best of luck and I will meet you in the next video.